हेलो गाइज, वेल्कम बैक टू मैं योट्यूब चैनल वंदू हैंट क्राफ्ट आज के वीडियो में मोर्पंक जड़ी तैयार करेंगे इसके लिए आप मोर्पंक ले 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 ये बड़ी साइज की मोर्पंक है कम से कम आप 20 से 25 पीस आप मोर्पंक को ले ले आप एक कार्डबोर्ड नहीं है तो आप किसी भी इनवीटेशन कार्ट से सॉफ्ट कार्डबोर्ड ले सकते हैं सेलो टेप चाहिए होगा हाट ग्लू चाहिए हमें सीजर चाहिए आपके पास गोल्डेन और सिल्वर जो भी आर्टिफिशल डाइमंड शिट हो आप उसे यहां मोर ले मोरने के बाद यहां सेलो टेप से चिपता ले अच्छी तरह चिपकाने के बाद इसकी जो टोटल लंबाई है वह सेवेन इंच की है और यहां इस तरह आप गुलाई कि फोर इंच की यहां है एक और आप यहां हाफ इंच के लगभग कट लगा ले कट लगाने के बाद यहां इस तरह मोड़ ले और यहां सेलो टेप से यहां पेस्ट कर लें यहां नीचे की और से यह पूरी तरह कवर हो गई है यहां इस तरह प्यार कर लें नीचे चिपकाने के बाद अब इसकी टोटल लंबाई यहां 6.5 इंच है एक कार्डबोर्ड के पीस को आप यहां ले ले इसकी लंबाई 1.75 इंच और चौड़ाई 1.5 इंच के करीब है आप इस तरह के सॉफ्ट कार्डबोर्ड को यहां इस तरह कट करके ले ले यहां इस तरह कट कर ले आप अब यहां आप पीकॉप फैदर को अब अरेंज करेंगे सबसे पहले आप एक पीकॉप फैदर को यहां इस तरह रखें और यहां इस तरह आप इसे अरेंज करें इस तरह हमें अरेंज करना है अरेंज करने के पहले आप कुछ पिकॉप के स्टिक को ले लें अब यहां सेलो टेप से इसे बराबर करते हुए यहां इस तरह प्यार कर लें अब जो यह काड़ बोर्ड को हमने कट किया था अब यहां उपर की और ग्लू लगाते हुए यहां पेस्ट करें और यहां सबसे पहले एक पिकॉप फैदर को यहां पेस्ट करेंगे और नीचे की ओर भी थोड़ी गुलू लगाते हुए यहां पेस्ट करेंगे और यहां पेस्ट करेंगे नीचे कर नीचे की ओूप बोर्पना प्लू जीरी जब यहां जो जो आप इनक हम sail and Sam इस तरह अरेंज करने के बाद नीचे जो यहां बड़ी हो गई है एक्स्ट्रा फैदर को कट कर दें अब यहां इससे इसमें डाल देयें यहां नीचे की और से यहां प्रेस करें यह चली जाएगी हैं अब अब आपके पास अगर golden tissue ribbon है अगर आप golden tissue ribbon से सजाना चाहते हैं तो golden को लगाए और यहां फिर आप silver tissue ribbon से यहां सजाना चाहते हैं तो silver से भी सजा सकते हैं अब यहां golden tissue ribbon ले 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 इसकी जो चौड़ाई है वो 0.75 इंच है यानि हाफ इंच और वन इंच के बीचो बीच जो माक है यह इतनी चौड़ी golden tissue ribbon को यहां ले ले यहां हाफ इंच भी आपके पास हो तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं यहां इस तरह इसे लगाना है तो आप यहां से लगाना सुरूर करें ज्यादा खीचते हुए यहां tissue ribbon को ना लगाए इसे हलके हाथों से ही यहां मोड़ें अगर आपके पास color वाली लेस हो तो यहां आप color वाली लेस को भी लगा सकते हैं और वीडियो पसंद आये तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दे और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें नीची की ओड आप थोड़ी glue लगा के यहां paste कर दें अगर यहां आपको लगे थोड़ी धीली है तो आप यहां थोड़ी glue लगाते लिए पीछे की ओड़ से यहां कट करके पिकॉक फैदर के स्टीम को कट करके यहां डाल दे जिससे कि यह थोड़ी सक्त हो जाए यह पेस्ट हो गई है अब यहां आर्टिपीसियल डायमंड शेक लें इसके डबल लाइन कट कर लें अब यहां पेस्ट कर लें यहां उपर की ओर के लिए यहां इस तरह बड़े-बड़े स्क्वाइर पीस हमें खट करने हैं इस आर्टिपीशल डायमंड शेक को और यहां उपर की ओर भी पेस्ट कर दें अब यहां कोई भी बूटी पेस्ट करना चाहें तो यहां एक बूटी को पेस्ट कर दें आपके पास कोई भी बूटी हो आप यहां इस तरह पेस्ट कर दें ठाकुर जी के लिए और श्याम बाबा के लिए आप इस तरह घर पे ही मोर्पंख छड़ी त्यार कर सकते हैं इस और वीडियो चैनल पे अपलोड है, लिंक डेस्क्रिप्सन में दे हुई है, आप वहाँ से भी देख सब्सक्राइब करें, अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, पास के बैल आइकन को प्रेस करें, पर क्लिक करें, जैसे मेरे आने वाले वीडियो उसके नोटिपेकिसन आप तक सबसे पहले पहुचें, और मेरे इंस्टाग्राम हैंडल और फ्रेस्बुक पेज पर भी मुझे फालो करें, तो चलिए, पर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में राधे राधे,